प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है अलीराजपुर जिले की चिट्ठी। आलेख चंद्रभान सिंह भदौरिया, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। अलीराजपुर जिले की दो विधानसभा सीटों पर मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। स्वीप प्लान के अंतर्गत जिले की सीमाओं के अंदर 17 नवंबर को अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने संबंधी नारे स्थानीय भाषा में लिखे गए हैं और रैलियां निकाली जा रही हैं। अलीराजपुर जिले की जोबट विधानसभा क्षेत्र में सबसे न्यूनतम मतदान का रिकॉर्ड है। इसे बढ़ाने के लिए गुजरात गए प्रवासी मजदूरों का पंचायतों से डेटा एकत्रित किया जा रहा है ताकि उनसे संपर्क कर उन्हें अपने मताधिकार का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के उद्देश्य से इन दिनों हाट बाजारों में नुक्कड़ नाटकों के जरिए ग्रामीणों को मतदान का महत्व बताया जा रहा है। साथ ही प्रलोभन देने वालों की जानकारी प्रशासन को देने की बात कही जा रही है। आगामी विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन भरने का काम शुरू हो चुका है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि दो नवंबर तक आवेदन से संबंधित प्रक्रिया पूरी कर चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिए जाएंगे। सत्रह नवंबर को मतदान संपन्न होगा और तीन दिसंबर को मतगणना होगी। चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न करवाने के लिए आदर्श आचार संहिता जिले में लागू है। साथ ही धारा एक लागू की गई है। अलीराजपुर जिले में सोशल मीडिया पर भी धारा एक लगाई गई है। साथ ही बिना अनुमति के सभा या रैली को प्रतिबंधित किया गया है। इससे पहले शासकीय योजनाओं के प्रचार प्रसार से संबंधित पोस्टर और बैनर हटाए गए। जिले में अर्धसैनिक बलों की तैयारी की गई है। इनके जवान जिला पुलिस के साथ मिलकर जिले में फ्लैग मार्च कर रहे हैं और आम लोगों को शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव संपन्न होने को लेकर आश्वस्त कर रहे हैं। अलीराजपुर जिले से सटी गुजरात की सीमा पर और नर्मदा नदी से सटी महाराष्ट्र की सीमाओं पर जांच के लिए नाके बनाए गए हैं, जहां आने जाने वाले वाहनों और नावों की जांच की जा रही है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि इंटर स्टेट चेकिंग पॉइंट के साथ साथ अंतर जिला चेकिंग पॉइंट लगाए गए हैं, जो धार झाबुआ की सीमा पर बने हैं। इनका मकसद आपत्तिजनक सामग्री को रोकना है। अलीराजपुर जिले में विधानसभा चुनाव में 80 साल से अधिक आयु के मतदाताओं और निःशक्तजनों को घर बैठे मतदान की सुविधा दी जा रही है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि अभी हमारी टीमें सहमति प्राप्त कर रही हैं, जिसकी घर बैठे मतदान की सहमति होगी उन्हें ये सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। अलीराजपुर जिले की जोबट और अलीराजपुर विधानसभा सीटों पर मतदाताओं में महिला मतदाताओं की संख्या अधिक है। जिले में कुल पुरुष मतदाता दो लाख इक्यासी हजार सोलह है तो महिला मतदाताओं की संख्या दो लाख पिचासी हजार चार सौ आठ है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने महिलाओं से अपील की है कि मतदान में वे बढ़ चढ़कर भागीदारी सुनिश्चित करें। अलीराजपुर जिले के गुजरात से सटे मतदान केंद्रों पर विशेष निगरानी रखी जाएगी। यहां पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती के साथ ही विशेष कैमरे के जरिए आयोग सीधे वोटिंग प्रक्रिया देख सकेगा। साथ ही आदर्श मतदान केंद्र बनाए जा रहे हैं और पिंक बूथ की भी तैयारी की जा रही है।
दो अक्टूबर को गांधी जयंती पर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी गई। गांधी जी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि के साथ ही उनका स्मरण किया गया। इस अवसर पर वक्ताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की और उनके विचारों को आज अधिक प्रासंगिक बताया। जिले में श्रमदान के साथ ही स्वच्छता को लेकर अभियान चलाया गया। पवित्र नवरात्रि पर्व अलीराजपुर जिले में धूमधाम से मनाया गया। जिले भर में माता के गरबों की धूम रही। खासकर महिलाओं से गरबा पंडाल भरे हुए थे और गरबा और डांडिया रास के साथ लोग माता की भक्ति में लीन नजर आए। दशहरा पर्व भी अंचल में उल्लास के साथ मनाया गया। स्थानीय निकायों ने रावण दहन कार्यक्रम आयोजित किए, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने शिरकत की। आदिवासी अंचल अलीराजपुर में मां पार्वती से जुड़ा संझा पर्व सोलह दिन तक उल्लास के साथ मनाया गया। गोबर से बनी संझा को सजाकर गीत गाए गए और फिर संझा की विदाई हुई। इससे पहले अलीराजपुर जिले में पवित्र गणेशोत्सव का त्यौहार उत्साहपूर्वक मनाया गया। जिले के जोबट, अलीराजपुर, आजाद नगर आदि कस्बों में बड़ी ही भव्यता से गणेशोत्सव मनाकर भगवान गणपति को विदा किया गया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।